Andhra Pradesh के कृष्णा जिले में कृष्णा नदी के तट पर Srisailam पर्वत पर श्री Mallikarjuna महादेव विराजमान हैं। इसे दक्षिण का कैलाश भी कहते हैं। अनेक ग्रंथों में इस स्थान की महिमा का बखान किया गया है। महाभारत के अनुसार Srisailam पर्वत पर भगवान शिव का पूजन करने से अश्वमेध यज्ञ करने का फल प्राप्त होता है। कुछ ग्रंथों में तो यहाँ तक लिखा है कि Srisailam के शिखर के दर्शन मात्र करने से भक्तों के सभी प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं, उसे अनंत सुखों की प्राप्ति होती है और मोक्ष प्राप्त हो जाता है। यहाँ भगवान शिव की पूजा Mallikarjuna के रूप में की जाती है और लिंग उनका प्रतिनिधित्व करता है। देवी Parvati को Bhramaramba की उपाधि दी गई है। भारत का यह एकमात्र ऐसा मंदिर है जिसे ज्योतिर्लिंग और शक्तिपीठ दोनों की उपमा दी गई है। दक्षिण भारत के दूसरे मंदिरों के समान यहाँ भी मूर्ति तक जाने का टिकट कार्यालय से लेना पड़ता है। पूजा का शुल्क टिकट भी पृथक होता है। यहाँ लिंग मूर्ति का स्पर्श प्राप्त होता है। Mallikarjuna मंदिर के पीछे Parvati मंदिर है। इन्हें मल्लिका देवी कहते हैं। सभा मंडप में नंदी की विशाल मूर्ति है। Mallikarjuna Jyotirlinga कहानी। शिव महापुराण के अनुसार एक बार ब्रह्मा सृष्टि के निर्माता और विष्णु सृष्टि के संरक्षक के बीच सृजन की सर्वोच्चता को लेकर बहस छिड़ गई। उनकी परीक्षा लेने के लिए शिवजी ने ब्रह्मांड को प्रकाश के अनंत पिल्लर से छेद कर दिया, जिसे ज्योतिर्लिंग का नाम दिया गया। विष्णु और ब्रह्मा दोनों ही प्रकाश के अंत की खोज में निकल पड़े। ब्रह्मांड का चक्कर लगाने के बाद ब्रह्मा ने आकार झूठ बोल दिया कि उन्हें प्रकाश का अंत मिल गया है, जबकि विष्णु ने अपनी हार स्वीकार कर ली। जिसके बाद शिवजी ने ब्रह्मा को श्राप दिया कि किसी भी उत्सव और धार्मिक कार्य में उन्हें स्थान नहीं दिया जाएगा, जबकि भगवान विष्णु को अनंत काल तक पूजा जाएगा। एक और कथा भी प्रचलित है। ऐसा भी कहा जाता है कि क्रौच पर्वत के निकट ही किसी चंद्रगुप्त नामक राजा की राजधानी थी। राजा की बेटी किसी संकट में फंस गई थी। समस्या के निवारण हेतु वो कन्या राजमहल छोड़कर पर्वत पर चली गई थी। वो पर्वत पर रहकर अपना जीवन यापन करने लगी। उसके पास एक अत्यंत सुंदर काले रंग की गाय थी। वह कन्या अपनी गाय को अत्यधिक प्रेम करती थी और सेवा भी करती थी, लेकिन प्रतिदिन कोई न कोई व्यक्ति उस गाय का दूध निकाल लेता था। उस कन्या को समझ नहीं आ रहा था कि ऐसा कौन कर रहा है।
एक दिन कन्या ने स्वयं अपनी आंखों से उस श्यामा गाय का दूध दुहते हुए किसी चोर को देखा। उस कन्या को अत्यधिक क्रोध आया और गुस्से से वे चोर के समीप पहुंची, लेकिन वहां कोई चोर नहीं था। वे आश्चर्यचकित हो उठी क्योंकि वहां उनको एक शिवलिंग के दर्शन हुए। शिवलिंग के दर्शन करने से वे बहुत प्रसन्न हुई और उन्होंने उसी स्थान पर एक मंदिर बनवाया। वही शिवलिंग मंदिर आगे चलकर Mallikarjuna Jyotirlinga नाम से प्रसिद्ध हुआ।